So hey guys, welcome to market analysis video, जहां पर हम निफ्टी और Banknifty का वीकली एनालिसिस करते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट वीक हमको कहां पर ट्रेड मिल सकता है और उसका लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ प्राइस एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं और उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। सो गाइस, हम आ चुके हैं निफ्टी के वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। सबसे पहले निफ्टी का एनालिसिस करेंगे, उसके बाद Banknifty को देखेंगे। सिंपल अगर आप देखोगे यहाँ पर एक बार मैं मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, क्योंकि अभी अप्रैल मंथ की जो क्लोजिंग हो चुकी है, तो अब यहाँ पर मंथली टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो जनरली आपको जो पहले जिस टाइप का एनालिसिस देखने को मिल रहा था, जिस टाइप का ट्रेंड, उसी टाइप को ट्रेंड को प्राइस कंटिन्यू करती आ रही है, क्योंकि प्राइस देखो अभी एक कंसोलिडेशन जोन में चल रही तो उसी को अभी कंटिन्यू कर रही है, ठीक है। अभी कोई भी खास मोमेंटम ना तो अपसाइड हुआ है ना ही डाउन साइड हुआ है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अप्रैल मंथ में काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको देखने को मिली, प्राइस नीचे से एक काफ़ी अच्छी बुलिश कैंडल देखने को मिल रही थी, काफ़ी अच्छी हाई लगाया प्राइस ने, लेकिन फिर से हमको एक रेड कैंडल के साथ का इसका क्लोजिंग होती हुई नजर आई, यानी कि इन्वर्टेड हैमर हमको यहाँ पर देखने को मिला है। एंड इससे पहले भी अगर मैं बात करूँ तो एक से दो हैमर हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है कि यहाँ पर एक यहाँ पर एक से देख सकते हो इन्वर्टेड हैमर यहाँ पर देखने को मिला, उसके बाद यहाँ पर देखने को मिली एक डोजी कैंडल, उसके बाद फिर से हमको एक बड़ा इन्वर्टेड हैमर देखने को मिला है। तो यहाँ से हो सकता है नेक्स्ट मंथ हमको थोड़ी सी और गिरावट इसमें देखने को मिल सकती है, या फिर जो भी होगा वो हम छोटे टाइम फ्रेम पर देखेंगे। बड़े टाइम फ्रेम पर देखेंगे कुछ खास मोमेंटम नहीं देखने को मिला, जैसा कि पहले होता आ रहा था पिछले तीन चार महीनों चार पाँच महीनों से, वो उसी टाइप का मोमेंटम कंटिन्यू हुआ, कुछ खास मोमेंटम नहीं हुआ, ठीक है। नेगेटिव कैंडल के साथ मंथली क्लोजिंग मिली। अब हम चलते हैं इसके वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर आप सिंपल देखोगे तो प्राइस ऊपर में जो मेजर रेजिस्टेंस है, जो पिछले मैं तीन से चार हफ्तों से बता रहा हूँ कि वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, उसको लेवल प्राइस अभी तक ब्रेक नहीं कर पाई। यहाँ पर देखो एक ट्रेंड लाइन आ रही थी और इसी ट्रेंड लाइन को प्राइस ने हिट किया, हिट करने के बाद दोनों बार रिजेक्शन फेस किया एंड कंटिन्यूसली इसको हिट करने के बाद जो है हमको सेलिंग ही देखने को मिली। यहाँ से देख सकते हो इस डोजी कैंडल यहाँ पर बनाई थी वीकली टाइम फ्रेम पर, उसके बाद देखो लगातार तीन हफ्तों तक हमको कंटिन्यूसली सेलिंग देखने को मिली और इस हफ्ते में देखोगे तो हमको इतनी ज़्यादा सेलिंग सेलिंग नहीं देखने को मिली, कोई खास वॉलेटिलिटी नहीं देखने को मिली, प्राइस एक रेंज बाउंड होती हुई नजर आई। जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अगर जो लास्ट वीक डोजी कैंडल बनी थी, इस डोजी कैंडल का लो ब्रेक होगा तो हमको गिरावट देखने को मिल सकती है, काफ़ी चीज़ सेलिंग प्रेशर आ सकता है, और इसका अगर हाई ब्रेक होता है इस वीक का तो उसके बाद हमको तेज़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन हमको दोनों तरफ मोमेंटम नहीं देखने को मिला, प्राइस इसी रेंज के बीच में ट्रेड कर रही थी, यानी कि सत्रह हज़ार चार सौ चार सौ पचास के आसपास से ऊपर में रजिस्टेंस था, नीचे में सपोर्ट की बात करूँ तो नीचे में जो सपोर्ट था सोलह हज़ार सोलह हज़ार आठ सौ पचास के आसपास इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था, आठ सौ से आठ सौ पचास, ठीक है। तो इसी के इसी रेंज भी इसी रेंज के बीच में प्राइस ट्रेड करते हुए नजर आई, कुछ खास वॉलेटिलिटी हमको नहीं देखने को मिली और एक हमको इन्वर्टेड हैमर यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पर भी देखने को मिला है, ठीक है। इस वीक में कुछ खास मोमेंटम नहीं था, ठीक है। अब हम चलते हैं इसके डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। यहाँ पर अगर आप देखोगे डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर तो यहाँ पर जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, सबसे पहले हम इसके छोटा टाइम फ्रेम का चार्ट अगेन लगा लेता हूँ, ठीक है। सो, यहाँ पर मैं इसका डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा चुका हूँ। अब यहाँ पर अगर आप सिंपली देखोगे तो नीचे में जो ओपनिंग हुई थी प्राइस की काफ़ी अच्छी इसमें रिकवरी हमको होती हुई नजर आई थी। लेकिन फ्राइडे को देख सकते हो, फ्राइडे की जो कैंडल एक बिग रेड कैंडल यानी कि प्राइस ऑलमोस्ट ब्रेकआउट के आसपास ट्रेड करी थी। जो उससे पहले वीक का जो हाई था समवेयर अराउंड इस कैंडल के अंदर था एंड इस कैंडल का जो हाई था वो ब्रेक नहीं कर पाई प्राइस, उसी के आसपास बॉडी के आसपास आई एंड जो ओपनिंग प्राइस थी उसी के आसपास देख सकते हो यहाँ पर ऑलमोस्ट इसके आसपास ही देखो एक थोड़ा सा ऊपर, ऊपर की बुलिश मोमेंटम मिला, लेकिन उसके बाद हैवी सेलिंग प्रेशर हमको फ्राइडे को देखने को मिला है। तो इससे पता चलता है कि यहाँ पर थोड़ा सेलिंग प्रेशर था, ऊपर में रजिस्टेंस था, ठीक है। तो उसी को रजिस्टेंस को यहाँ पर इसने फेस किया। अब छोटे ये चीज़ छोटे टाइम फ्रेम पर देखोगे तो काफ़ी ईजी तरीके से आपको समझ में आएगा। जैसे मैं अगर 15 मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट लगाऊँ, अभी यहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी ईजी ट्रेड करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि देख सकते हो पहले हमको एक डायरेक्शनल मार्केट देखने को मिल रहा था, डायरेक्शनल ट्रेंड देखने को मिल रहा है, टॉप लेवल से देख सकते हो कंटिन्यूसली हमको गिरावट देखने को मिली यहाँ तक। फिर उसके बाद देखो प्राइस एक रेंज बाउंड हो चुकी है, प्राइस जो है एक थोड़ा सा साइडवेज मोमेंटम ट्रेड करती हुई नजर आ रही है। तो प्राइस अभी देख सकते हो बीच में ट्रेड करी तो आपको बीच में ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है गाइस। अभी यहाँ पर देख सकते हो नीचे में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास है। नीचे देख सकते हो ये जो ट्रेंड लाइन है नीचे में सोलह आठ सौ का लेवल स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट लेवल है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है इस नीचे में सोलह आठ सौ का लेवल ब्रेक करके नीचे की तरफ प्राइस जाती है तो हमको और हैवी सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, यानी कि यहाँ से हमको एक डायरेक्शन क्लियर हो जाएगा। अगर प्राइस सोलह आठ सौ का लेवल ब्रेक कर देती तो उसके बाद जो है हमको और गिरावट इसमें देखने को मिल सकती है। प्राइस एक न्यू लोअर लो के लिए रेडी हो जाएगी अगर प्राइस इस सोलह आठ सौ के लेवल को ब्रेक करती है। और अगर यहाँ से सोलह आठ सौ का ब्रेक नहीं होता है लेवल एंड प्राइस अगर सत्रह हज़ार चार सौ का लेवल ब्रेक कर देती है, सॉरी सत्रह हज़ार चार सौ से चार सौ पचास का लेवल अगर प्राइस ब्रेक कर देती है तो फिर हमको एक अपसाइड ट्रेड ले सकते हैं। उसके बाद जो इसका जो ट्रेंड है थोड़ा बुलिश हो सकता है, प्राइस एक दो हफ्ते तक फिर से ऑल टाइम हाई के आसपास जाने के लिए तैयार हो सकती है। अगर प्राइस यहीं से ऊपर की तरफ मोमेंटम करती है तो हमारे लिए एक अच्छा होगा, क्योंकि नीचे दो हफ्ते तक प्राइस ऑलरेडी वेट कर चुकी है। तो अगर प्राइस यहाँ से बुलिश मोमेंटम देगी तो हमारे लिए ट्रेड करना काफ़ी ईजी हो जाएगा। अगर सोलह सॉरी सत्रह चार सौ पचास का लेवल प्राइस ब्रेक करके ऊपर की तरफ मोमेंटम करती है तो ईजिली हमको डायरेक्शन मिल जाएगा, प्राइस जो है बुलिश मोमेंटम के लिए नेक्स्ट नेक्स्ट हफ्ते के लिए रह सकती है, ठीक है। आई होप कि निफ्टी का पूरा एनालिसिस आपको समझ में आया होगा। काफ़ी सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिलहाल आपको ये समझना है कि प्राइस एक रेंज बाउंड है, दो हफ्तों से प्राइस एक रेंज के बीच में ही ट्रेड कर रही है, ठीक है। ये छोटे टाइम फ्रेम पर काफ़ी इजीली आपको समझ में आया। लास्ट टाइम भी देखोगे फ्राइडे को इस लेवल को ऊपर में रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आए, सत्रह चार सौ के आसपास प्राइस आई एंड वहीं से हमको गिरावट इसमें देखने को मिली, हैवी गिरावट लास्ट के एंड ऑफ द डे हमको काफ़ी अच्छी गिरावट देखने को मिली सेकंड हाफ के बाद, और फिफ्टी परसेंट तक यहाँ पर देख सकते हो। और बीच में ये जो पूरा चैनल है इसके बीच में ट्रेड क्लोजिंग दी है समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास, ठीक है, सत्रह के आसपास। तो प्राइस जो है अगर मंडे को गैप अप या फिर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो अगर कहीं पर भी ओपन हो सपोर्ट रहेगा, इसी रेंज के बीच में ओपन होती है तो सपोर्ट इसका रहने वाला है सत्रह।
सोलह आठ सौ के आसपास सपोर्ट रहने वाला है। एंड उसके अलावा जो ऊपर में रजिस्टेंस रहने वाला है, जो मेजर रजिस्टेंस है वो सत्रह चार सौ पचास का रजिस्टेंस लेवल लेवल रहने वाला है, सत्रह चार सौ से चार सौ पचास का लेवल। अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होगा तो डेफिनेटली ईजिली आपको ट्रेड मिलेगा। I hope कि निफ्टी का पूरा क्लियर हो चुका होगा, डायरेक्शन मैंने आपको दिखा दिया। अब हम चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर, वहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ बैंक निफ्टी का। एंड बैंक निफ्टी के मंथली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर अगर आप देखोगे, थोड़ा सा मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ, ठीक है। एंड सेम चीज़ यहाँ पर भी हमको देखने को मिली है, एक हमको डोजी कैंडल देखने को मिली है, काफ़ी ज़्यादा ऊपर से हैवी रिजेक्शन वाली कैंडल देखने को मिली है और छोटी सी बॉडी हमको इस मंथ में बनती हुई नजर आई है, ठीक है। कुछ खास डायरेक्शन नहीं देखने को मिला, नीचे से हैवी रिजेक्शन था, ऊपर से हैवी रिजेक्शन है, बीच में कहीं क्लोजिंग मिली है, ठीक है। एंड यहीं पर जहाँ पर ओपनिंग प्राइस थी उसी के आसपास समवेयर अराउंड क्लोजिंग हमको देखने को मिली, ठीक है। अब हम चलते हैं इसके वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। वीकली टाइम फ्रेम पर सेम चीज़ देखोगे, अभी कंसोलिडेशन पीरियड चल रहा है, उसी पीरियड को ये कंटिन्यू करती हुई प्राइस नजर आ रही है। काफ़ी टाइम से जो है प्राइस इसी इसी रेंज के बीच में ट्रेड कर रही है, ठीक है। जहाँ पर देख सकते हो कि ऊपर में इस ऊपर में जो ये ट्रेंड लाइन है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, इसी को हिट करने के बाद प्राइस जो हमेशा सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है। एंड सेम ये चीज़ मैं दो से तीन हफ्तों से कंटिन्यूसली आपको बता रहा हूँ काफ़ी टाइम से, ठीक है। एंड उसके बाद देख सकते हो इस ऊपर में रेजिस्टेंस को हिट करने के बाद एक डोजी कैंडल बनती हुई नजर आई थी। उसके बाद देखो तीन हफ्तों से गिरावट हुई और इस हफ्ते में थोड़ी सी हमको गिरावट कम होती हुई नजर आई है। ऊपर से हैवी रिजेक्शन जरूर देखने को मिला, प्राइस ऊपर की तरफ जाने की कोशिश की लेकिन ऊपर में सस्टेन नहीं कर पाई। और क्लोजिंग में देख सकते हो इन्वर्टेड हैमर के कैंडल के साथ हमको इसमें क्लोजिंग देखने को मिली, ठीक है। और लास्ट टाइम मैंने बताया था कि इसका जो स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट रहने वाला है समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास प्राइस आ सकती है, ठीक है। ये लेवल मैंने आपको बताया था पैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास, चार सौ से पाँच सौ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। सो, अब हम अगर आगे देखें तो यहाँ पर जो इसका जो resistance level, strong support level था, मैंने आपको बताया कि पैंतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास या फिर चार सौ पचास से ऊपर इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था। इसके ऊपर अगर इसके नीचे अगर क्लोजिंग देती तो हमको गिरावट और भी हेवी गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। प्राइस में काफ़ी अच्छी तेजी हुई, नीचे में इसी के ऊपर सपोर्ट लिया, फिर इसमें रिकवरी हुई है, एक डोजी कैंडल के साथ इसकी ने क्लोजिंग दी है, वीकली क्लोजिंग, ठीक है। अब हम चलते हैं इसमें देख सकते हो स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस को हिट करने के बाद कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड ही चल रहा है, कंटिन्यू चल रहा है। अब नेक्स्ट वीक हमको एक वॉलेटिलिटी वाली कैंडल देखने को मिल सकती है, क्योंकि खास वॉलेटिलिटी वाली कैंडल अभी तक हमको इसमें देखने को नहीं मिली है। अगर नेक्स्ट वीक हमको एक बुलिश कैंडल देखने को मिली वीकली टाइम फ्रेम पर के जो कैंडल बनेगी वो अगर एक बुलिश कैंडल बनती है तो हमारे लिए ट्रेड करना ईजी हो जाएगा। फिर हमको अगेन एक बुलिश डायरेक्शन वाला ट्रेड मिल सकता है, बुलिश जो है ट्रेंड मिल सकता है इसके बाद। लेकिन अगर ये ट्रेंड नीचे की तरफ जाता है, नेगेटिव कैंडल के साथ क्लोजिंग देती है, वीकली टाइम फ्रेम पर एक बड़ी रेड कैंडल बनती है, तो हमारे लिए कंफर्मेशन हो जाएगा कि यहाँ से जो है एक हमको एक काफ़ी हैवी रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर अगर सिंपली अगर आप देखोगे तो एक पैटर्न हमको देखने को मिल रहा है। यहाँ से देखो काफ़ी अच्छी एक तेजी हुई, थोड़ा सा होल्ड किया, फिर ये प्राइस ने एक हाई लगाया, फिर से हमको सेलिंग देखने को मिला, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पर हिट किया। एंड अभी देखो एक फिर से हमको एक अब ओवरऑल अगर इस चार्ट पैटर्न को जो मैंने आपके सामने बनाया है देख सकते हो head and shoulder chart pattern हमको देखने को मिल रहा है। ओवरऑल देखोगे तो इस चीज़ को आप समझने की कोशिश करोगे थोड़ा सा तो हमको एक head and shoulder chart pattern देखने को मिल रहा है, जहाँ पर ये इसका जो स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस लेवल है जो कि लास्ट टाइम फ्राइडे को इसने हिट किया था, जो हाई लगाया था वो इसका स्ट्रॉन्गेस्ट रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। और नेकलाइन की अगर मैं बात करूँ तो पैंतीस हज़ार चार सौ पचास का लेवल, ठीक है, पैंतीस हज़ार चार सौ पचास का लेवल इसका जो स्ट्रॉन्ग है, आप पैंतीस हज़ार चार सौ पचास कह सकते हो या फिर पैंतीस हज़ार चार सौ एक राउंड, चार सौ का एक राउंड लेवल नंबर है, ठीक है। तो पैंतीस हज़ार चार सौ का अगर लेवल ब्रेक होता है नेक्स्ट वीक तो उसके बाद उसके बाद जो है नीचे की तरफ डाउन ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है, गिरावट हमको कंटिन्यूसली देखने को मिल कंटिन्यूसली देखने को मिल सकती है, क्योंकि inverted head and shoulder sorry head and shoulder pattern हमको यहाँ पर फॉर्मेट होता हुआ नजर आ रहा है सिंपली, ठीक है। ये चीज़ आपको देखने को मिल चुकी। इसके अलावा अगर बात करो अब नेक्स्ट वीक हमारी क्या प्लानिंग हो सकती है, इसके लिए छोटे टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं। एक बार मैं 15 मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ। सिंपली अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर चार्ट पर देखोगे तो यहाँ पर देख सकते हो प्राइस एक रेंज बाउंड होती हुई नजर आई है, जहाँ पर ऊपर से अगर आप देखोगे तो कंटिन्यूसली हमको गिरावट ही देखने को मिल रही थी। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, टॉप लेवल से देख सकते हो कि हमको एक नीचे की तरफ डायरेक्शनल मार्केट देखने को मिला है। और उसके बाद देख सकते हो अभी फिर से एक वॉलेटाइल मार्केट हमको देखने को मिला है। एंड अब अगर प्राइस इसका हाई ब्रेक करती है, यानी कि प्राइस वाइज अगर मैं बात करूँ तो पैंतीस छत्तीस हज़ार आठ सौ का लेवल अगर प्राइस ब्रेक करती है तो एक बुलिश मोमेंटम उसके बाद देखने को मिल सकता है, एक डायरेक्शनल ऊपर की तरफ डायरेक्शन हो सकता है इसका, अगर अगर प्राइस जो है इसका छत्तीस हज़ार आठ सौ का लेवल ब्रेक कर देती है, ठीक है। लेकिन प्राइस अगर पैंतीस छत्तीस हज़ार आठ सौ का लेवल ब्रेक नहीं करती और प्राइस अगर नीचे में जो है पैंतीस हज़ार चार सौ का लेवल अगर प्राइस नीचे की तरफ ब्रेक डाउन करती है तो उसके बाद डायरेक्शन एक कंटिन्यू डायरेक्शन जो है वो नीचे की तरफ हो जाएगा। प्राइस जो है नीचे का डायरेक्शन कंटिन्यू कर सकती है, जहाँ पर कंटिन्यूसली हमको गिरावट देखने को मिल सकती है। एंड अगर ये लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद जो है कंटिन्यूसली प्राइस जो एक नीचे में लो तक आ सकती है। अब अगेन एक लो लगा सकती है प्राइस, जो लास्ट स्विंग का लो था समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास था, बत्तीस हज़ार एक सौ पिचहत्तर के आसपास इन्हें लो लगाया था, तो वो लेवल ब्रेक कर सकती है, बत्तीस हज़ार बत्तीस हज़ार एक सौ पचास का लेवल वो भी ब्रेक कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ से डायरेक्शन थोड़ा क्लियर हो सकता है इस वीक में। अगर प्राइस जो नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करेगी तो कंटिन्यू डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, लेकिन अगर अपसाइड ब्रेकआउट लेती है छत्तीस हज़ार आठ सौ का लेवल ब्रेक होता है तो फिर हम थोड़ा बुलिश ट्रेंड के लिए देख सकते हैं, एक हफ्ते के लिए, एक दो हफ्ते के लिए फिर बुलिश ट्रेंड हो सकता है, ठीक है। आई होप कि पूरी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी, काफ़ी सिंपल तरीके से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब मंडे के लिए इंट्राडे के हिसाब से अगर हम छोटा ट्रेड देखें तो सिंपल देख सकते हो कि फ्राइडे को हमको काफ़ी अच्छी तेज़ी के बाद यहाँ से टॉप लेवल से हमको काफ़ी हेवी गिरावट हमको देखने को मिली। निफ्टी और Bank nifty में सेम चीज़ देखने को मिली। फ्राइडे को हमको काफ़ी अच्छी गिरावट इसमें देखने को मिली, ठीक है, जिसकी वजह से हमको एक डोजी कैंडल बनती हुई नजर आई है। अदरवाइज हमको एक बुलिश कैंडल, एक अच्छी बॉडी वाली कैंडल देखने को मिलने वाली थी, ठीक है। तो प्राइस सिंपल है, प्राइस जो क्लोजिंग दी है समवेयर अराउंड इस लेवल के आसपास यहाँ पर क्लोजिंग दी है। नीचे में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करूँ तो अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो आप डेफिनेटली सेल साइड ट्रेड ले सकते हो इस लेवल का ब्रेक होने के बाद, यानी कि प्राइस वाइज अगर बात करूँ तो पैंतीस हज़ार नौ सौ नौ सौ पचास का लेवल, ठीक है, पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास का लेवल अगर प्राइस ब्रेक करती है तो उसके बाद आप सेल साइड ट्रेड ले सकते हो। नीचे में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की बात करूँ तो ये नीचे में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, लेकिन अगर प्राइस साइडवाइज ओपन होती है, ठीक है, तभी करना है। इसके अलावा बाकी डायरेक्शन के लिए तो देख सकते हो कि प्राइस डेफिनेटली गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग होने वाली है, क्योंकि पिछले दो से तीन दिन मार्केट बंद, तो डेफिनेटली एक दो दिन में जो वॉलेटिलिटी हमको थोड़ा क्रिएट होती हुई नजर आएगी, डेफिनेटली थोड़ा सा प्राइस गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग होगी। लेकिन मेजर में डायरेक्शन आपको मेजर जो लेवल्स है वो मैं मार्क कर चुका हूँ, इसके आसपास ये रजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह काम करेंगे जो सारे लेवल्स मैंने मार्क किए हैं। एंड डायरेक्शन के लिए मैंने आपको बता दिया है कि प्राइस अगर जब तक कि प्राइस अड़तीस सॉरी छत्तीस आठ सौ का लेवल नहीं ब्रेक करती तब तक हमको बुलिश मोमेंटम नहीं देखने को मिल सकता है। एंड नीचे में अगर बात करूँ तो पैंतीस चार सौ का लेवल जब तक ब्रेक नहीं करेगी तब तक हमको नीचे की तरफ हैवी गिरावट नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। लेकिन अगर पैंतीस चार सौ का लेवल ब्रेक करती है तो काफ़ी बड़ी गिरावट हमको इसमें देखने को मिल सकती है, फिर कंटिन्यूसली इसमें डाउन ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। आई होप कि पूरा एनालिसिस आपको समझ में आया होगा। काफ़ी सिंपल तरीके से हमने सबको समझाने की कोशिश की है और निफ्टी और बैंक निफ्टी का दोनों का आपका जो है डायरेक्शन क्लियर हो चुका होगा एंड जो भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सॉल्व हो चुकी है। फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है कमेंट्स में जरूर पूछना, मैं वहाँ पर रिप्लाई करूँगा। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ और next week market analysis video के साथ।